नमस्कार दोस्तों, क्लास नाइन्थ महरास्टर स्टेट बोर्ड, मैथेमेटिक्स, पार्ड फर्स्ट अल्जिब्रा, चप्टर नूम्बर त्री, पॉलिनॉमियल्स, में अभी नेक्स्ट पॉइंट जो है, वो है, सिंतेटिक डिविजन आफ पॉलिनॉमियल्स, तो एक पॉल सिंतेटिक डिविजन मेत्र, अब यह मेत्ट क्या है, दीके, जिस पलनाम्यु से हमें डिवाइड करना है, एक सप्लसट पॉइंट करनी है, और यहां से एक सक्ट की वैलिई करनी है, तो एक स्की वैलिई, प्लस टू कम राइट हैंड सेट को लें, तो माइनस टू होगा, त समझ में आ जाएगा सब तो एक्स की वैलिव हमने यहाँ पे फाइंड करिया है इकोल टू जीरो लेकर अब यहाँ पे जिस पलनामेल को हमें डिवाइड करना है वोस पलनामेल का यहाँ पे कोईफिशन्ट फार्म लिखना है coefficient form मतलब variable के exponent के descending order में हमें coefficient लिखने हैं तो यहाँ पे power सबसे ज़्यादा 4 है तो x raised to power 4 का coefficient 3 हम यहाँ पे सर्फ coefficient लिखने है अब power 4 का coefficient 3 है तो power 4 के बाद 3 आएगी तो power 3 यहाँ पे नहीं है x cube की term नहीं है तो x cube का coefficient 0 होगा फिर x square की term है यहाँ पे minus 9 coefficient है x square के बाद power x की 1 तो x सिर्फ x की term नहीं है तो coefficient 0 और constant term minus 8 तो minus 8 यहाँ पे लिखना है अगर कोई constant term नहीं है यहाँ पे तो value 0 लिखना है किंट यहाँ पे x की power 0 होती है x की power 1 फिर x की power 0 अब देखिए method कैसा है कैसी है वो पहले आप समझे method कैसे है क्या method है यह पहले आप समझे first term को agities यहाँ पे लिखना है 3 को 3 को कुछ नहीं करना है first term को कुछ नहीं है 3 हो चाहिए कुछ भी हो first term को agities लिखना है फिर इन दोनों में cross multiply करना है minus into plus minus और यहाँ पे नमबर लिखना है 3 into 2 6 इन दोनों का multiplication यहाँ पे लिखिए फिर इन दोनों में addition या subtraction यही process दोबराना है आगे minus 6 plus 0 sign के अनुसार तो इन में subtraction होगा 6 minus 0 6 ही होगा greater number का sign minus फिर इन में multiplication minus into minus plus 6 into 2 12 अब इन में addition है subtraction अलग-अलग sign तो subtraction 12 minus 9 3 greater number का sign plus positive फिर इन में multiplication minus into plus minus 3 into 2 6 minus 6 plus 0 minus 6 फिर minus 6 और minus 2 का multiplication minus into minus plus 6 into 2 12 12 minus 8 अब दोनों का अलग-अलग sign है तो हमें subtraction करना होगा 12 minus 8 यहाँ पे होगा 4 और greater number का sign plus plus 4 होगा अब सबसे जो last में हमें number मिल जाएगा 4 वो होगा इस division का remainder अब देखिए first polynomial को हमने second polynomial से divide कर लिया है तो हमें quotient और remainder यहाँ पे मिल जाएगा अब remainder तो यहाँ पे last number होगा लेकिन quotient कैसे होगा दिखिए जिस polynomial को हमने divide किया है उसकी degree हमें find करने तो x raise to power 4 highest variable का exponent 4 है तो degree इस polynomial की 4 हो गई अब 4 degree है तो उससे हमें एक कम करना है तो एक कम करना है तो degree 3 हो जाएगी तो x cube फिर x square फिर x और 1 पावर यहाँ पे x की 1 है और यहाँ पे x की पावर 0 है x raise to power 0 मतलब 1 अब इन चारों numbers को serially इन से multiply करना है और idea subtraction sign के अनुसर प्लस इंटू प्लस प्लस 3 इंटू x cube यहाँ पे होगा 3 x cube माइनस इंटू प्लस माइनस 6 इंटू x square 6 x square प्लस इंटू प्लस 3 x 3 x माइनस 6 इंटू 1 माइनस 6 तो यहाँ पे चो मिलगा हमे 3 x cube 3 x cube माइनस 6 इंटू x square माइनस 6 x square प्लस 3 इंटू x 3 x माइनस 6 इंटू 1 माइनस 6 यह जो होगा वो होगा quotient और जो remainder होगा वो होगा 4 यहाँ पे जो है remainder 4 quotient यहाँ पे अब देखें यहाँ पे अगर highest exponent 5 होती तो हमें क्या करना पड़ता x raise to power 4 x raise to power 3 2 1 फिर 0 फिर इंट सभी से यहाँ पे multiply करना होता तो शायद आप method समझ गए होंगे synthetic division method अब जो next point है वो है linear division method आप पलना मिल्स पलना मिल्स की division के लिए linear method अब यह जो method है वो हम practice it के questions solve करते समय ही explain करेंगे जिसे की practice it के question में हो जाएंगे और method में method भी आपको समय में आ जाएगी अब देखे practice it 3.3 question number 1 divide each of the polynomials by synthetic division method and also by linear division method synthetic division method और linear division method इन दोनों method से हमें question solve करना है and write the question and the remainder quotient और remainder लिखना है अब देखें यहां पे M minus 5 से divide करना है तो M minus 5 is equal to 0 अगर हमने ले लिया तो M is equal to 5 तो हमें जो divide करना है वो divide करना है 5 से 5 से divide करेंगे तो coefficient form यहां पे लिखेंगे M square का coefficient 2 M की power 1 का coefficient minus 3 constant value 10 अब 2 as it is लिखना है और इनका multiplication करना है 5 तो जा 10 10 minus 3 7 अब फिर इनका multiplication 75 जा 35 35 प्लस 10 साइन सेम है तो addition करना है 35 प्लस 10 यह होगा 45 तो 45 होगा remainder और coefficient हमें यहां पे लिखना है तो coefficient हम लिखेंगे पहले देखें जिस अब अला मेल को हमने डिएड किया है dividend उसके डिगरी है 2 उससे हमें एक कम करना है M की पावर 1 के बाद M की पावर 0 होगी तो मतलब 1 M की पावर 0 के वहले 1 होगी M की पावर यहां पे 1 तो M दिस पावर 1 मतलब M होता है M into 2 2M प्लस 1 into 7 प्लस 7 यह होग कोशन अब remainder 45 तो हमें लिखना है remainder 45 अब जो linear division method है अब यह जो method है वो हमने लिए है synthetic division दो problem इसका division हमने synthetic division method से किया है अब जो होगा वो होगा linear division method से तो linear division method में हमें सबसे पहले dividend लिखना है जिससे हमें divide करना है 2m square minus 3m plus 10 2m square minus 3m plus 10 यह हुआ dividend अब जो diviser है उसमें जो highest power का जो term है power की term इससे हमें यहां पर जो highest power की term है उससे divide करना है 2m square को यहां से divide करना है तो यह होगा 1m और 1m cancel 2m तो यहां पर लिखना है 2m अब देखे method क्या है अब इस पर्ला मेल की value change नहीं होनी चाहिए यहां पर जो पर्ला मेल है वो ही यहां पर आना चाहिए लेकिन इस पर्ला मेल के अंदर yam minus 5 yam minus 5 से हमें divide करना है तो yam minus 5 जो term है यह bracket आना चाहिए तो हमें इस bracket को यहां पर लेना है bracket के form में इसको convert करना है तो कैसे करेंगे तो 2 yam को हमें 2 yam को yam minus 5 से multiply करना है यहां पर division के बाद जो आया है 2 yam उसे yam minus 5 से multiply करें अब क्या होगा 2 yam into yam 2 yam square होगा अब 2 yam से minus 5 को हम multiply करते हैं तो 2 into 5 10 minus into plus minus minus 10 yam तो अब हम क्या करेंगे यहां पर जो भी आ जाएगा वो हम यहां पर लिखेंगे तो 2 yam into yam 2 yam square minus 5 into 2 yam minus 10 yam अब 2 yam square यहां पर 2 yam square है minus 3 yam हमें चाहिए लेकिन आ गया है क्या है यहां पर minus 10 yam तो minus 10 yam आ गया है लेकिन उसे हमें minus 3 yam ही करना है तो हमें यहां पर plus 7 yam लेने होंगे इसमें हम plus 7 yam लेंगे तो plus 7 minus 10 minus 3 हो जाएगा और यहां पर जो minus 3 yam है वो minus 3 yam as it is आ जाएगा अब 7 yam तक हमने लिखा है तो minus 3 yam यहां आ चुका है फिर उसके आगे क्या है plus 10 फिर जो next term है 7 yam फिर 7 yam को yam से डिवैड करिए तो यहां पर 7 आ जाएगा तो next term में हमें 2 yam into yam minus 5 यहां तक as it is लिखना है plus यहां पर रह गया है 7 तो 7 से हमें फिर यह इस bracket को multiply करना है yam minus 5 तो यहां पर 7 yam तक हमने लिखा है plus 10 अब यहां तक value आ चुकी है plus 10 को तो आगे लिखना है अभी इस पर्नामिल को इसी के फर में लिखना है अब देखें 7 into yam 7 yam आ गया है यहां पर 7 yam यहां पर आ चुका है 7 into minus 5 minus 35 अब 7 yam तक जो value आ गई यहां की minus 3 yam तक आ चुकी है अब plus 10 तो plus 10 है यहां पर तो plus 10 आना चाहिए minus 35 आ गया है यहां पर अब minus 35 में क्या plus करने के बाद plus 10 आ जाएगा तो हो है 45 तो हमें plus 45 करना पड़ेगा तो plus 45 हम अगर करेंगे तो यहां पर plus 10 आ जाएगा तो इसकी value चेंज नहीं होगी अब यह हो गया अब यहां तक last term आ चुकी है तो अब हमें यहां पर यह minus 5 common लेना है यह minus 5 इन दोनों से अगर हम common लेते हैं तो यहां पर 2M plus 7 रहेगा और plus 45 अब यह जो फर्म है वो है देखे dividend is equal to एक फर्म था dividend is equal to divisor multiplied by quotient plus remainder तो divisor यहां पर divisor है यह होगा quotient यह होगा remainder तो हमें quotient लिखना है quotient is equal to 2M plus 7 और remainder लिखना है sorry remainder है 45 तो इस तरह से हमें linear division method solve करने है और आगे हम जिससे example solve करेंगे आपको बहुत अच्छी तरह से समझ में आ जाएगा तो इसके आगे के जो question है वो हम आगली वीडियो में solve करेंगे तो आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद